फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम क्लास दस के रासायनिक विज्ञान का पहला चैप्टर रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण आपको ये कंप्लीट चैप्टर पढ़ाने वाले हैं। फ्रेंड्स, आप सभी को ये चैप्टर एक हैंड राइटिंग नोट में पढ़ाने वाले हैं, जिससे आप एक साधारण भाषा के माध्यम से आपको इस चैप्टर को समझाया जाएगा। फ्रेंड्स, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने यह पहला चैप्टर है रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। देखिए फ्रेंड्स, इस चैप्टर को शुरू करने से पहले आपको बता दें कि फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, यहाँ पे जो आपको टॉपिक पढ़ाने वाले हैं आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए हंड्रेड परसेंटेज इम्पोर्टेंट साबित होगा। फ्रेंड्स, आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में यही सब प्रश्न जो आपको टॉपिक पढ़ाने वाले हैं यहीं से बनते हैं, ठीक है। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। चलिए फ्रेंड्स, देखिए आपका क्या है, पहला है कि रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं, जिसे कहते हैं chemical reaction. अब देखिए फ्रेंड्स कि रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं, तो देखिए वह अभिक्रिया जिसमें एक या एक से अधिक पदार्थ परस्पर अभिक्रिया करके नए पदार्थ का निर्माण करते हैं। अब फ्रेंड्स, जो नया पदार्थ बनता है उसके भौतिक रासायनिक गुण जो होते हैं मूल पदार्थ से सर्वथा क्या होना चाहिए, भिन्न होते हैं, तो उसे क्या कहते हैं, रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, रासायनिक अभिक्रिया का मतलब यह होता है कि दो पदार्थ आपस में क्रिया करके एक नया पदार्थ जब बनाते हैं तो नया पदार्थ जो बनता है उसका जो भौतिक गुण होता है एवं रासायनिक गुण होता है पहले पदार्थ से क्या होना चाहिए, अलग होना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एग्जाम्पल के तौर पे समझाते हैं कि देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सोडियम लिया गया है, एन ए जो होता है सोडियम को दिखाता है। सोडियम जो ऑक्सीजन से क्रिया करेगा तो आपका बनता है two N A two O बनता है। क्या बनता है, सोडियम ऑक्साइड बनता है। यहाँ पे सोडियम चार होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, रासायनिक अभिक्रिया का मतलब क्या है कि यहाँ पे दो पदार्थ लिया गया है, ये दोनों पदार्थ आपस में क्रिया करके एक नया पदार्थ बना रहा है। इस नए पदार्थ का भौतिक गुण हुआ एवं रासायनिक गुण हुआ, सर्वथा जो मूल पदार्थ होते हैं इनसे अलग होते हैं, तो क्या उस अभिक्रिया कहलाती है फ्रेंड्स, रासायनिक अभिक्रिया कहलाती है। तो फ्रेंड्स, इसको एक प्रॉपर नोट बना के लिख लीजिएगा कि रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको उदाहरण के तौर पे जो बताए हैं कि यहाँ four N A O two ये आपस में क्रिया करके two N A two O बनता है।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है कि सोडियम जो धातु को वायु में जलाने पर सोडियम ऑक्साइड का निर्माण होता है, जो सफ़ेद चूर्ण होता है, ठीक है। तो जो यहाँ पे सोडियम ऑक्साइड बन रहा है, इसके भौतिक एवं रासायनिक गुण जो होते हैं, इसके मूल जो पदार्थ हैं उससे क्या होता है, सर्वथा अलग होता है, उसे ही रासायनिक अभिक्रिया अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। समझ में आ गया होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, इसके भौतिक एवं रासायनिक गुण क्या होते हैं, सोडियम धातु के गुणों से सर्वथा भिन्न होते हैं, जो आपको समझाएं वही यहाँ पे लिखा गया है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है, रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, रासायनिक अभिक्रिया दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन सा की अभिक्रिया होता है, एक रासायनिक अभिक्रिया होता है। यहाँ पे नाभिकीय अभिक्रिया होता क्या है कि नाभिकीय अभिक्रिया में परमाणु के नाभिक भाग लेते हैं। क्या लेते हैं फ्रेंड्स, नाभिकीय अभिक्रिया में परमाणु के जब नाभिक भाग लेते हैं तो उसे नाभिकीय अभिक्रिया कहते हैं। और एक होता है रासायनिक अभिक्रिया। रासायनिक अभिक्रिया में क्या होता है, रासायनिक अभिक्रिया में जो परमाणु होते हैं उसके बाहर के जो इलेक्ट्रॉन हैं यदि वो भाग लेते हैं तो उसे रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे परमाणु के जो बाह्यतम इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या होता है, देखिए यहाँ सोडियम होता है, सोडियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है, ग्यारह होता है, ठीक है। जब इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो दो, आठ और एक, इस तरह इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। देखिए इसकी कक्षाएं होती है के, एल, यम, ठीक है, एन तक होता है। इसकी जो बाहर की कक्षा होती है फ्रेंड्स, इसमें जो इलेक्ट्रॉन होता है यदि ये रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं तो उसे बोलते हैं रासायनिक अभिक्रिया, ठीक है। इसे क्या बोला जाता है, बाह्यतम इलेक्ट्रॉन। यदि बाह्यतम इलेक्ट्रॉन जब भाग लेते हैं तो उसे क्या बोलते हैं, रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। यह आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि रासायनिक अभिक्रिया की पहचान कैसे करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, रासायनिक अभिक्रिया के पहचान के निम्नलिखित परीक्षण पर आधारित होता है। यदि रासायनिक दो पदार्थ आपस में मिलकर रासायनिक अभिक्रिया करते हैं तो उसकी अवस्था में परिवर्तन होता है, रंग में परिवर्तन होता है, उसमें से क्या होता है, गैस बाहर निकलता है और ताप में परिवर्तन होता है, कुछ अवक्षेप पदार्थ भी बाहर निकलते हैं। यदि ये सब प्रक्रियाएँ होती है तो रासायनिक अभिक्रिया संपन्न होता है। तो फ्रेंड्स, रासायनिक अभिक्रिया की पहचान के लिए आपको पता होना चाहिए कि जब दो पदार्थ आपस में रासायनिक अभिक्रिया करते हैं तो उसकी अवस्था में परिवर्तन हो जाता है, ठीक है, उसके रंग में परिवर्तन हो जाता है, गैस का निष्कासन होता है, ताप उसमें से क्या होता है, ताप में परिवर्तन होता है और उसमें से अवक्षेप कुछ पदार्थ बाहर निकलते रहते हैं, तो उसे क्या बोलते हैं, रासायनिक अभिक्रिया की पहचान कर सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए, अब अगला है आपका भौतिक परिवर्तन।
भौतिक परिवर्तन में क्या है फ्रेंड्स कि देखिए भौतिक परिवर्तन जो होता है यह एक अस्थायी परिवर्तन माना जाता है। भौतिक परिवर्तन क्या होता है फ्रेंड्स, ये आपके वैकल्पिक में बन सकता है कि भौतिक परिवर्तन जो होता है एक अस्थायी परिवर्तन है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, भौतिक परिवर्तन में कोई भी पदार्थ परिवर्तित होने के बाद पुनः अपनी पूर्व अवस्था में आ जाता है, उसे भौतिक परिवर्तन कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, भौतिक परिवर्तन को आप सिंपल भाषा में समझ सकते हैं कि जैसे आप जल है, क्या है, जल है। यदि जल को ज़्यादा ठंडा ज़्यादा ठंडा करते हैं तो क्या करता है, बर्फ़ में। जैसे जल को आप यदि फ्रीज में रख दिए तो क्या होता है, बर्फ़ में बदल जाता है। देखिए ये द्रव था और द्रव से किसमें बदल गया, ठोस में, द्रव से ठोस में, तो इसकी अवस्था क्या हो गया, परिवर्तन हुआ। लेकिन देखिए अब क्या करते हैं कि बर्फ़ जो होता है ना, बर्फ़ को यदि हल्का सा भी गर्म होता है तो किसमें बदल जाता है, पुनः जल में। तो भौतिक परिवर्तन का मतलब यही होता है कि कोई पदार्थ जो होता है परिवर्तित होकर एक नया पदार्थ बनाता है, लेकिन वो जो नया पदार्थ होता है पूर्व अपनी प्रारंभिक अवस्था में आ जाता है, तो उसे ही क्या कहते हैं, भौतिक परिवर्तन। समझ में आ गया। जल से यदि बर्फ़ बना और बर्फ़ से यदि जल बन जाता है तो उसे भौतिक परिवर्तन कहते हैं, ठीक है। अब इसके कुछ उदाहरण देख लेते हैं। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे पानी से बर्फ़ का बनना, यदि पानी है उससे यदि बर्फ़ बनता है तो पुनः बर्फ़ से आप पानी प्राप्त कर सकते हैं। तो यही तो होता है आपका भौतिक परिवर्तन, यानी एक अवस्था दूसरे अवस्था में जाता है, फिर दूसरे अवस्था से पुनः अपनी प्रारंभिक अवस्था में आ जाता है, तो उसे कहते हैं भौतिक परिवर्तन। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है, पानी का वाष्प का बनना। देखिए फ्रेंड्स जब पानी होता है, जब वाष्पित हो, वाष्पीकरण होता है तो वाष्प में बदलता है, फिर आपको ठंडा होकर वर्षा के रूप में पुनः कहाँ पे आ जाता है, पृथ्वी पर आ जाता है। तो इस प्रकार से पानी वाष्प बनता है, वाष्प मतलब वाष्प बन के फिर वो क्या करता है, पानी में आ जाता है। यह भी आपका क्या हो जाएगा, भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है। इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स, लोहे से चुंबक बनना। यदि फ्रेंड्स लोहा जो होता है, लोहे पे आप तार लपेट कर उसमें विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो क्या करता है, दूसरे पदार्थ को अपनी ओर आकर्षित करने की उसमें क्षमता आ जाती है। लेकिन जैसे ही उसमें से आपका जो विद्युत होता है यदि आप डिस्कनेक्ट कर देते हैं तो क्या हो जाता है, पुनः अपनी लोहा की अवस्था में आ जाता है। ये भी आपके क्या हो जाएगा, भौतिक परिवर्तन के उदाहरण हो जाएंगे। इसके अलावा देखिए बल्ब का जलना। यदि देखिए फ्रेंड्स आपके घर में जो बल्ब होता है इस तरह सौ वाट का ले लीजिए या सी एफ एल ले लीजिए, ठीक है, जो बल्ब होता है उसको जलाएंगे तो प्रकाश देता है, लेकिन जैसे ही बिजली डिस्कनेक्ट करते हैं तो आपका क्या प्रकाश नहीं देता है, तो क्या हो जाएगा, बल्ब का जलना और बुझना जो होता है आपका क्या हो जाता है, भौतिक परिवर्तन के अंतर्गत आता है, ठीक है।
अब फ्रेंड्स देखिए आपका अगला पॉइंट है भौतिक परिवर्तन के उदाहरण में कि मोम का पिघलना। देखिए फ्रेंड्स, जो मोमबत्ती होता है, यदि आप उससे क्या होता है कि यदि गर्मी की वजह से पिघल जाता है और पिघलने के बाद देखेंगे तो उस कुछ पदार्थ होता है, फिर उसको आप क्या करते हैं, मोम मोम में फिर आप परिवर्तित कर सकते हैं। तो ये होता है मोम का पिघलना भी किसमें आ जाता है, भौतिक परिवर्तन में। अब देखिए फ्रेंड्स, भौतिक परिवर्तन से आपके प्रश्न कैसे बन सकते हैं। तो भौतिक परिवर्तन से आपके केवल बहुविकल्पी प्रश्न ही बन सकते हैं। आपको देगा कि उसमें भौतिक परिवर्तन के उदाहरण हैं, तो इसमें से आपके कुछ एग्जाम्पल दिया रहेगा, एक दो मतलब एक दिया रहेगा, तीन अलग कोई उदाहरण दिया रहेगा, तो उसमें से जो भौतिक परिवर्तन सब बताएँ इसे याद रखिएगा, इसी में से आपके भौतिक परिवर्तन का उदाहरण दे देता है। अब देखिए फ्रेंड्स, रासायनिक परिवर्तन को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, रासायनिक परिवर्तन आपका होता क्या है कि यह एक अस्थायी परिवर्तन होता है। अस्थायी परिवर्तन का मतलब यह होता है कि यदि एक पदार्थ परिवर्तित होकर दूसरी अवस्था में चला जाता है तो दूसरी अवस्था से उसे प्रारंभिक अवस्था में प्राप्त नहीं कर सकते हैं, उसे बोलते हैं अस्थायी परिवर्तन। ठीक है, जैसे आप देख लीजिए, जैसे दूध है, इसको समझ लीजिए पहले, दूध से यदि दही बना दिए आप, दूध से क्या बना दिए, दही। तो ये बताइए फ्रेंड्स, आप अपने दिमाग सोच के बताइए कि दूध है, दूध से आप दही बना दिए, ये बताइए कि दही से आप दूध प्राप्त कर सकते हैं दोबारा, तो आप कहेंगे नहीं। तो यदि दूध से ही दही बना, यानी एक अवस्था दूसरी अवस्था में परिवर्तन हुआ और दूसरी अवस्था से पहले अवस्था में नहीं आ पाता है, तो उसे बोलते हैं अस्थायी परिवर्तन, यानी उसकी अवस्था एक बार परिवर्तित हो गई तो पुनः उसे अपनी प्रारंभिक अवस्था पर नहीं लाया जा सकता है, उसे अस्थायी परिवर्तन कहा जाता है। और जब यही अस्थायी परिवर्तन होता है तो उसे ही क्या बोला जाता है, रासायनिक परिवर्तन। रासायनिक परिवर्तन का मतलब होता है कोई पदार्थ एक अवस्था से दूसरी अवस्था में चला गया, परिवर्तित हो गया, तो पुनः प्रा-, दूसरी अवस्था से प्रारंभिक अवस्था में नहीं आ पाता है, तो उसे बोलते हैं रासायनिक परिवर्तन। अब देखिए फ्रेंड्स, इसको लिखेंगे कैसे, आपको यहाँ पे बाकायदे हैंड राइटिंग नोट्स को देखिए क्या है कि रासायनिक परिवर्तन में कोई भी पदार्थ परिवर्तित होने के बाद पुनः अपनी पूर्व अवस्था में नहीं आता है तो उसे बोलते हैं रासायनिक परिवर्तन। अब इसके कुछ उदाहरण देख लेते हैं फ्रेंड्स कि उदाहरण क्या है। इसमें इसका उदाहरण रासायनिक परिवर्तन का जो एग्जाम्पल दिए हैं कि दूध से यदि दही बना तो दही से आप दूध नहीं प्राप्त कर सकते हैं, यह हो गया आपका रासायनिक परिवर्तन के अंतर्गत आता है। इसी तरह भोजन का पचना, यदि भोजन एक बार पच गया तो आप भोजन दोबारा नहीं प्राप्त कर सकते हैं, तो हो जाएगा आपका कौन सा परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन। इसी प्रकार लकड़ी का जलना आपका किसमें आ जाएगा, रासायनिक परिवर्तन के अंतर्गत। मक्खन का खट्टा होना और लोहे पर जंग लगना, यह कौन सा परिवर्तन है फ्रेंड्स, आपका रासायनिक परिवर्तन के अंतर्गत आ जाते हैं। अब फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि रासायनिक अभिक्रिया क्यों होती है, इसकी क्या आवश्यकता है, क्यों होना चाहिए। अब देखिए फ्रेंड्स, अधिक अस्थायित्व वाले पदार्थ प्राप्त करने के लिए रासायनिक अभिक्रिया होती है। देखिए फ्रेंड्स, रासायनिक अभिक्रिया क्यों किया जाता है, मेन इसका कारण है अस्थायित्व प्राप्त करना। ठीक है, यदि कोई भी पदार्थ आपस में क्रिया करता है तो एक अस्थायी रूप धारण करता है, तो उसकी अस्थायित्व प्राप्त करने के लिए ही रासायनिक अभिक्रिया होता है। अब देखिए फ्रेंड्स, रासायनिक अभिक्रिया होता है तो उसमें क्या होता है कि जब दो से अधिक पदार्थ उसमें ताप, दाब, अन्य कारकों के प्रभाव में एक दूसरे के संपर्क में लाया जाता है तो अस्थायित्व प्राप्त करने हेतु कुछ अन्य पदार्थों में परिवर्तित हो सकता है। तो क्या कहलाता है आपका, तो इसमें आपका क्या प्रभाव पड़ता है, रासायनिक अभिक्रिया जो होता है मेन कारण क्या होता है, अस्थायित्व प्राप्त करना होता है। रासायनिक अभिक्रिया होने का मेन कारण क्या है, अस्थायित्व प्राप्त करना। ठीक है, इसमें क्या होता है, ये दाब, ताप हुआ, दाब हुआ या अन्य कारकों के प्रभाव से एक दूसरे के संपर्क में आकर अपना अस्थायित्व प्राप्त करते हैं। तो ये होता है रासायनिक अभिक्रिया के मेन कारण। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है, यदि अधिक अस्थायित्व वाले पदार्थ का निर्माण होता है तो रासायनिक अभिक्रिया संपन्न होती है। देखिए फ्रेंड्स, इसका मेन तात्पर्य यही निकलता है कि रासायनिक अभिक्रिया क्यों होती है, तो दो पदार्थों का आपस में क्रिया करके अस्थायित्व प्राप्त करने के लिए। ठीक है, यदि वह अस्थायित्व प्राप्त करने के लिए ही क्या करता है फ्रेंड्स, रासायनिक अभिक्रिया होती है। मेन कारण यही, आप इसे ही याद रखिएगा कि रासायनिक अभिक्रिया क्यों होती है, तो पदार्थों का अस्थायित्व प्राप्त करने के लिए ही रासायनिक अभिक्रिया होती है, मेन यही कारण है। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स, रासायनिक समीकरण को देखते हैं कि रासायनिक समीकरण होता क्या है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे क्या है कि दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर जब दो या दो से अधिक उत्पादों का निर्माण करते हैं तो इस प्रकार से संपन्न होने वाले जो समीकरण होते हैं रासायनिक समीकरण कहलाते हैं। अब फ्रेंड्स देखिए, जैसे आपको रासायनिक समीकरण का उदाहरण क्या बताएँ कि जैसे एन ए मतलब सोडियम हुआ, फोर एन ए सोडियम और ऑक्सीजन के साथ ये क्रिया करेगा तो आपका बनेगा two N A two O बनेगा। क्या बनेगा? तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जो रासायनिक समीकरण का मतलब होता है कि जब दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में मिलकर एक नया पदार्थ जब बनाते हैं तो रासायनिक समीकरण कहते हैं। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, एक शब्द लिखा है अभिकारक। अभिकारक का मतलब होता है कि जो पदार्थ रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं, जैसे ये दोनों पदार्थ क्या कहलाएंगे आपके, अभिकारक कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? अभिकारक। ठीक है, समझ में आ गया होगा इस अभिकारक। और ये दोनों आपस में क्रिया करके जो नया पदार्थ बनाएंगे उसे क्या कहलाएंगे, उत्पाद कहते हैं। क्या कहते हैं? उत्पाद। ठीक है, समझ में आ गया। अभिकारक का मतलब रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को अभिकारक, और दोनों आपस में क्रिया करके जो नया पदार्थ बनाता है वो उत्पाद कहलाता है। तो इसे ही क्या बोलेंगे आपका, रासायनिक समीकरण बोला जाता है। चलिए देख लेते हैं यहाँ पे ये क्या है कि दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर दो या दो से अधिक उत्पादों का निर्माण करते हैं। इस प्रकार से संपन्न होने वाले जो समीकरण होते हैं उसे ही क्या कहते हैं, रासायनिक समीकरण कहते हैं। समझ में आ गया होगा। अब इसके उदाहरण को देखते हैं। चलिए यहाँ उदाहरण देख लेते हैं। आपको जो उदाहरण बताएँ वो भी समझ लीजिएगा, या यहाँ पे जो उदाहरण बताने वाला वाले हैं उसको समझिएगा। इसमें देखिए क्या है कि जैसे जेड एन ओ, जैसे जिंक ऑक्साइड इसे बोलते हैं, और H two S O four, ठीक है, इसे इन दोनों पदार्थों को क्या बोलेंगे, अभिकारक बोलेंगे। इसे क्या बोलेंगे, अभिकारक। ये जब आपस में क्रिया करते हैं, देखिए जेड एन जो होता है एस ओ फोर के साथ में आ जाता है, तो ये बनता है Z N S O four बन जाता है। प्लस करके आपका देखिए इधर से क्या बनता है आपका Z N S O four, इधर से एच टू बनता है, यहाँ पे ओ, तो इस प्रकार से एच टू ओ बनता है, यानी कि जल बन जाता है। ये दोनों पदार्थ अभिकारक हो गए, ये दो पदार्थ जो बन रहे हैं आपका उत्पाद हो गए। ये क्या हो गए, उत्पाद हो गए। तो दो अभिकारक मिलके आपस में दो या दो से अधिक उत्पाद का निर्माण करते हैं, तो उसे क्या बोलते हैं, रासायनिक समीकरण बोलते हैं। अब यहीं पे ये चीज़ उदाहरण के तौर पे लिखा गया है जो आपको समझाए हैं। देखिए जिंक ऑक्साइड सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ जब क्रिया करता है तो क्या बनता है, जिंक सल्फेट और जल बन जाता है, जो यहाँ पे अभिकारक होते हैं। ये क्या होते हैं, अभिकारक। ये क्या होते हैं, उत्पाद होते हैं। और इन दोनों क्रियाओं को अभिकारक जब आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, उत्पाद बनाते हैं, तो उसे ही रासायनिक समीकरण कहते हैं। तो ये आपका क्या है, एक रासायनिक समीकरण है। जैसे zinc oxide H two S O four के साथ क्रिया करेगा तो जिंक सल्फेट और एच टू मतलब जल बनेगा। ये हो गया आपका रासायनिक समीकरण। अब देखिए फ्रेंड्स, संतुलित रासायनिक समीकरण को पढ़ा जाए जो आपके पेपर के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है, ठीक है। आपके रासायनिक समीकरण जो संतुलित वाला है, आपके बोर्ड के एग्जाम में 2023 में 6 नंबर का प्रश्न आया था, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, अब इसको पढ़ते हैं और समझते हैं संतुलित रासायनिक समीकरण का क्या होता है, ठीक है। अब संतुलित रासायनिक समीकरण को जब पढ़ेंगे तो देखिए क्या है कि वह रासायनिक समीकरण जिसके दोनों पक्षों में प्रत्येक तत्व के जो परमाणु की संख्या बराबर होती है तो संतुलित रासायनिक समीकरण कहलाती है। देखिए पहले इसको एग्जाम्पल के तौर पे आपको यहीं पे समझा देते हैं कि देखिए क्या है कि अभी आपको एग्जाम्पल बताएँ, जैसे जिंक ऑक्साइड ZnO है, जिंक ऑक्साइड सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four के साथ यदि क्रिया किया तो आपका बना जिंक Zn आ जाएगा एस ओ फोर के साथ जिंक सल्फेट बनेगा, प्लस आपका क्या बनेगा, यहाँ से एच बच रहा है तो एच टू ओ जल बन जाएगा। अब देखिए यहाँ कहने का मतलब क्या है कि प्रत्येक परमाणुओं की संख्या बराबर होना चाहिए। कहने का मतलब ये जैसे जिंक Zn का मतलब एक, यहाँ जिंक की संख्या कितना हुआ, एक हुआ, ठीक है। ये होता है आपका बायां पक्ष, ठीक है। देखिए बायां पक्ष और ये वाला का दायां पक्ष, ये क्या होगा, दायां पक्ष।
यानी कि बाएँ पक्ष में परमाणुओं की संख्या और दाएँ पक्ष में परमाणुओं की संख्या यदि बराबर है तो उसे क्या बोलेंगे? संतुलित रासायनिक समीकरण। देखिए जेड एन क्या है? एक है। ऑक्सीजन कितना है? एक है इधर। यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है? दो। यहाँ सल्फर कितना है? देखिए ये क्या है? यस का मतलब सल्फर, सल्फर कितना? एक। यहाँ ऑक्सीजन कितना है? चार। तो इस प्रकार से देखें तो जेड एन इधर एक हुआ, ऑक्सीजन इधर कितना हुआ? एक, मतलब ऑक्सीजन देखिए चार एक पाँच, ऑक्सीजन टोटल कितने हो गए? पाँच। हाइड्रोजन कितने हो गए? दो। ठीक है, तो इस प्रकार से जब इधर देखें, देखिए जिंक इधर एक है तो इधर भी जिंक एक है, ऑक्सीजन इधर पाँच हो रहा है तो इधर देखिए चार और एक, तो ऑक्सीजन भी इधर कितने हो गए? पाँच हो गए। सल्फर इधर एक है तो सल्फर भी इधर एक है। तो देखिए आपको बाएँ पक्ष में परमाणु की संख्या और दाएँ पक्ष में परमाणु की संख्या यदि बराबर होता है तो उसे बोलते हैं संतुलित रासायनिक समीकरण। आपको एक कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स, जो संतुलित रासायनिक समीकरण है उसे और किस नाम से जानते हैं। देखिए रासायनिक समीकरण संतुलित करने की विधि को क्या कहते हैं? हिट एवं ट्रायल विधि। क्या बोलते हैं? हिट एवं ट्रायल विधि, जिसे अनुमान विधि के नाम से भी जाना जाता है। यदि आपके बहुविकल्पी प्रश्न पूछ दे कि रासायनिक समीकरण को संतुलित करने की विधि क्या है तो उसे क्या बोलेंगे? हिट एवं ट्रायल विधि, या उसे ही अनुमान विधि भी कहा जाता है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कुछ एग्जाम्पलों के माध्यम से आपको समझाएंगे कि यहाँ पे कैसे संतुलित रासायनिक समीकरण बनता है। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है आपका, यहाँ पे देखिए ये है कि टू मतलब लेड नाइट्रेट, इसे बोलेंगे, क्या बोलेंगे? लेड नाइट्रेट। यहाँ पे लेड ऑक्साइड बनता है और यहाँ पे क्या बनता है? सोडियम ऑक्साइड, यहाँ पे ऑक्सीजन बनता है। यहाँ पे क्या कहा गया, ध्यान सुनिए कि यहाँ पे क्या कहते हैं कि ओ परमाणुओं की संख्या बराबर करते हैं, इसके लिए एन ओ टू को चार से गुणा करते हैं। अब यहाँ पे देखिए फिर इस लाइन को आप छोड़ दीजिए फ्रेंड्स, इस लाइन को छोड़िए मत लिखिएगा। यहाँ पे समझाते हैं, ये जो समीकरण लिखा है इसके माध्यम से आपको समझाते हैं यहाँ पे है क्या। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे लेड नाइट्रेट है, यहाँ पे पीबी लिख लीजिए, पीबी लिख लीजिए, और इधर क्या है, एन लिखा है तो एन लिख लीजिए, ओ लिखा है तो ओ लिख लीजिए। देखिए बायां पक्ष है ना, बाएं पक्ष में गिनिए आप, पीबी कितने हैं, तो पीबी को गिनेंगे तो यहाँ पीबी कितना है, दो, तो यहाँ से हो गया पीबी दो हो गया। एन कितना है, तो देखिए फ्रेंड्स एन का मतलब होगा ये दो है और इधर दो है, मतलब एन का मतलब इस तरह लिखा है, देखिए टू एन टू इस तरह लिखा है एन का मतलब। तो देखिए दो दूना के चार, एन कितने हुए आपके, चार हो गए। अब यहाँ पे ऑक्सीजन को देखिए फ्रेंड्स, ऑक्सीजन को अलग से बताएं, देखिए इसका मतलब हुआ ये टू हो गया, ओ थ्री हुआ और ये दो हुआ। तो देखिए दो और दो मतलब दो और तीन का गुणा करेंगे दो तीन छः होगा, और छः और दो का बारह गुणा करेंगे छः दूना के बारह, यानी ऑक्सीजन कितने हो गए, बारह हो गए। ठीक है, इस साइड पी बी हुआ टू, एन हुआ चार, ओ हुआ बारह। अब इस साइड देखिए आपका उतना हो रहा है कि नहीं हो रहा है। यहाँ पे देखिए आपका पी बी कितना हुआ, देखिए पी बी आपका हुआ देखिए गिनिए, दो है ना पीबी, तो दो पीबी हो गया, ठीक है। देखिए इधर बताते हैं आपको, इधर पीबी कितना हुआ आपका, पीबी हुआ दो, ओ कितना हुआ, ओ गिनिए, देखिए यहाँ पे दो लिखा है तो ओ दो हुआ, और ये चार दुना के आठ, देखिए दो यहाँ से और चार दुना के आठ यहाँ से और दो यहाँ से, तो अब गिनेंगे तो कितना होगा, आठ दो दस, दस दो बारह, कितना ओ हुआ, मतलब ऑक्सीजन कितना हुआ, बारह हो गए। और यहाँ से यन को देखें तो यन कितने हुए, तो यन देखेंगे तो चार, यन का मतलब क्या हुआ, नाइट्रोजन कितना हुआ, चार हो गया, ठीक है। इधर हो गया, इधर आपको बताया था कि पी बी आपका कितना है, पी बी है दो, यन कितना है, यन हुआ दो, ये दो, दो दुना के चार हुआ, तो समझाएं अभी। ऑक्सीजन देखिए तीन दुना के, ये हुआ तीन दुना के छः, और छः का दो में करेंगे छः दुना के बारह, तो इस प्रकार ऑक्सीजन कितना हुआ बारह। देखिए पी बी इधर दो है तो पी बी इधर दो, इधर नाइट्रोजन चार है तो इधर नाइट्रोजन चार है, ऑक्सीजन बारह है तो इधर ऑक्सीजन बारह है। तो इस प्रकार से बायां पक्ष में परमाणु की संख्या और दाएं पक्ष में परमाणु की संख्या आपस में बराबर है, तो ये संतुलित रासायनिक समीकरण होता है, ठीक है। आपको संतुलित रासायनिक समीकरण समझ में आ गया होगा, ठीक है। फिर भी किसी प्रकार का डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिखिएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखते हैं फ्रेंड्स कि रासायनिक समीकरण से ज्ञात होने वाले तथ्य, जब रासायनिक समीकरण आपस में क्रिया करते हैं तो आपको क्या-क्या ज्ञात होता है उसके बारे में यहाँ आपको बताएंगे। देखिए पहला पॉइंट ज्ञात होता है कि रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ का नाम पता चल जाता है कि आपके कौन-कौन से पदार्थ आपका भाग ले रहे हैं। फिर इसके बाद ये आपस में क्रिया करके कौन से नए पदार्थ बना रहे हैं उसके बारे में आपका पता चलता है जब रासायनिक समीकरण होता है, यानी रासायनिक समीकरण से आपको कौन कौन सा पदार्थ भाग ले रहे हैं और कौन सा पदार्थ नए बन रहे हैं, ये सब आपको रासायनिक समीकरण जब होता है तो उससे आपको ये पता चल जाता है। ये दो पॉइंट है आपके। जैसे आपको यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बताए थे कि जैसे ये पदार्थ लेड नाइट्रेट भाग ले रहे हैं, इसका पता चलता है। फिर इसके अलावा लेड ऑक्साइड बनता है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बनता है, फिर ऑक्सीजन। तो इतने चीज़ क्या होता है कि आपको रासायनिक अभिक्रिया के बाद ये मिलता है, रासायनिक समीकरण के बाद ये मिलता है। तो रासायनिक समीकरण से आपको क्या ज्ञात होता है कि कौन सा पदार्थ इसमें भाग लिया है और रासायनिक समीकरण जब हो गया है तो आपको कौन सा पदार्थ मिल रहा है, ये दो चीज़ का आपको पता चल जाता है रासायनिक समीकरण से। आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे देखते हैं कि रासायनिक समीकरण की कमियां क्या है, यानी कि आपके रासायनिक जो समीकरण है उसकी कुछ भी ना कुछ कमियां होती हैं। तो देखिए क्या है कि रासायनिक क्रिया की गति, ठीक है, ये कमी है। क्रिया को पूर्ण होने में लगा समय, यानी कि देखिए क्रिया पूर्ण होता है तो उसमें कुछ समय लग जाता है और इसकी स्पीड क्या होती है, थोड़ी धीरे धीमे होती है, ठीक है। क्रिया को प्रयुक्त उत्प्रेरक का ज्ञान होता है। क्रिया में ऊर्जा उत्पाद या अवशोषक होने की स्थिति का पता चलता है। क्रिया में प्रकाश और ध्वनि उत्पन्न होता है या नहीं होता है, इसके बारे में एक कंसेप्ट मतलब पता नहीं चल पाता है। देखिए रासायनिक समीकरण जो कमियां हैं, जैसे रासायनिक अभिक्रिया जो होती है कितनी स्पीड से हो रही है, कितनी गति उसकी है, उसका पता नहीं चल पाता है। क्रिया को पूर्ण होने में कितना समय लगा इसका ज्ञान नहीं हो पाता है। उत्प्रेरक कौन सा उसमें भाग ले रहा है इसका ज्ञान नहीं हो पा रहा है। प्रकाश, ध्वनि और उत्पादन हो रहा है या नहीं हो रहा है इसका ज्ञान यदि नहीं मिल पाता है, इसलिए आपका रासायनिक समीकरण की ये सभी मुख्य कमियां थी। ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब देखिए फ्रेंड्स अगले पॉइंटों के यहाँ पे देखते हैं रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार। ये आप बोर्ड के एग्जाम के लिए सबसे इम्पोर्टेंट, इस चैप्टर का सबसे इम्पोर्टेंट यदि टॉपिक माना जाए तो यही है रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार। ठीक है, आपको वीडियो के लास्ट में बताएंगे कौन कौन सा टॉपिक आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है, तो आप बस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। देखिए आपके क्या है कि रासायनिक अभिक्रिया के निम्नलिखित प्रकार होते हैं। पहले इसके नाम देखते हैं, फिर प्रत्येक के बारे में हम डिटेल से भी आगे पढ़ेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर क्या है, संयोजन अभिक्रिया। अब संयोजन अभिक्रिया को ही योगात्मक अभिक्रिया या संकलन अभिक्रिया के नाम से जाना जाता है। इसको तीन नाम से देखिए, संयोजन अभिक्रिया या योगात्मक अभिक्रिया या संकलन अभिक्रिया के नाम से जानते हैं। तीनों नाम एक ही का है, ठीक है, समझ लीजिएगा। अब दूसरा देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है आपका विस्थापन। देखिए विस्थापन को प्रतिस्थापन अभिक्रिया के नाम से भी जानते हैं, तो ये आपके पेपर के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है। देखिए फ्रेंड्स जितनी भी अभिक्रिया हैं ये सभी आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट। देखिए संयोजन हुआ, विस्थापन हुआ, वियोजन हो गया, ये सभी अभिक्रिया बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप जरूर पढ़िएगा अच्छे प्रकार से। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे बताते हैं तीसरा अनुत्क्रमणीय, अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया के बारे में आपको पढ़ाने वाले हैं, उत्क्रमणीय अभिक्रिया के बारे में भी पढ़ाएंगे। फिर इसके अलावा अपघटन अभिक्रिया के बारे में या वियोजन अभिक्रिया के बारे में पढ़ाने वाले हैं। वियोजन अभिक्रिया को देखिए फ्रेंड्स यहाँ दो बार लिख दिया गया, ठीक है, आप एक बार लिखिएगा। फिर इसके बाद देखिए आपके पेपर के लिए द्विविस्थापन अभिक्रिया इंपॉर्टेंट है, उष्मा क्षेपी एवं उष्मा शोषी अभिक्रिया भी आपके लिए पेपर में बहुत ज़्यादा पूछता है। उपचयन अपचयन, देखिए फ्रेंड्स सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक यही है आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए इस चैप्टर से। चलिए इसमें पहले भाग को पढ़ते हैं कि संयोजन या योगात्मक अभिक्रिया क्या होती है। देखिए बस संयोजन और योगात्मक या संकलन इन तीनों नामों से जाने जाता है, इसको आप ध्यान दीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स इसको पढ़ने से पहले आपको समझा दें कि जैसे दो पदार्थ ए और बी, जब ये आपस में क्रिया करे तो ये आपस में जुट जाए, यानी ए बी बन जाए। जैसे ए है बी है, ए बी आपस में क्रिया करेगा और ए बी बन जाएगा, तो ये क्या होता है, संयोजन अभिक्रिया कहलाता है। ठीक है, अब चलिए देखिए यहाँ पे पढ़ते हैं, समझ में आ जाएगा कि वे अभिक्रियाएं जिनमें दो या दो से अधिक पदार्थ संयोग करके केवल एक नया पदार्थ बनाते हैं तो उसे संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। ठीक है, समझ में आ गया होगा। मतलब कि जैसे आपको ए और बी का एग्जाम्पल दे रहे हैं कि ए और बी है, जैसे एक पदार्थ ये है, एक पदार्थ ये है, आपस में क्रिया करके केवल व केवल आपस में संयोग करके सिर्फ एक पदार्थ बना दे तो इसे ही क्या कहेंगे, संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। अब इसको एग्जाम्पल के तौर पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे देखा जाए अब यहाँ पे आपके लिए एग्जाम्पल है, जैसे यस लिया गया मतलब सल्फर है और यहाँ पे ऑक्सीजन ओ टू है, जब आपस में क्रिया करेगा तो यहाँ पे बनेगा यस ओ टू, ये हो गया सल्फर डाइऑक्साइड। तो इसका मतलब यहाँ पे हुआ कि दो पदार्थ लिए, ये आपस में संयोग किए, संयोग करने के बाद एक नया पदार्थ बनाया, इसे ही क्या कहेंगे, संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। ये नाम से ही पता चल जाता है, योगात्मक संयोजन अभिक्रिया कहा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, लिखा लिखा है आप लोगों के लिए कि सल्फर, सल्फर को ही देखिए याद रखिए गंधक कहते हैं। तो सल्फर जब ऑक्सीजन के साथ क्रिया करता है तो क्या बनता है, सल्फर डाई ऑक्साइड बन जाता है। इसी प्रकार एक अन्य एग्जाम्पल है कि हाइड्रोजन जो है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ आपस में क्रिया करता है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन से साथ क्रिया करेगा तो क्या बनेगा आपका, जल बन जाता है। आपको एक और एग्जाम्पल बताते हैं फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे क्या है कि जैसे कैल्शियम ऑक्साइड, अब कैल्शियम ऑक्साइड को देखिए क्या कहते हैं, बिना बूझा चूना कहते हैं। ये फार्मूला याद रखिएगा, आपके पेपर के लिए ये फार्मूला इंपॉर्टेंट है कि बिना बूझा चूना का फार्मूला क्या होता है, ये बहुविकल्पी में पूछता है कि सी ए ओ के कहते हैं, जिसे कैल्शियम ऑक्साइड पढ़ते हैं, इसे बिना बूझा वाला चूना कहते हैं। आपको एच टू ओ यहाँ पे है, जिसे हम क्या कहते हैं, जल कहते हैं। जब ये आपस में क्रिया करते हैं तो बन-, बनता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जिसे बूझा हुआ चूना कहते हैं। क्या कहते हैं, बूझा हुआ चूना। तो देखिए आप दो फार्मूला एकदम दिमाग में बैठा लीजिए, बिना बूझा वाला चूना का फार्मूला होता है सी ए ओ मतलब कैल्शियम ऑक्साइड, और बूझा हुआ, बूझा हुआ चूना कहते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से आपको एक उष्मा निकलता रहता है, ठीक है। अब ये समीकरण हो गए, ये आपका संयोजन अभिक्रिया के कुछ उदाहरण थे जिसमें आपको पेपर में लिखना होगा, तो आप इसका परिभाषा लिख दीजिएगा। लिखने के बाद इन सब में से कोई एक एग्जाम्पल ही आपको लिखना रहता है। यदि दो तीन एग्जाम्पल याद है, दो तीन एग्जाम्पल भी लिख सकते हैं आप। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या करते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को लेते हैं और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को लेने के बाद इसको कार्बन डाइऑक्साइड के साथ क्रिया कराएंगे तो आपका बनता है C A C O three calcium carbonate. और कैल्शियम कार्बोनेट के अलावा क्या बनता है, एच टू ओ। देखिए कैल्शियम कार्बोनेट बनता कैसे है कि सी ए यहाँ से लेंगे और सी को कार्बन यहाँ से आता है और इसमें से तीन ऑक्सीजन आ जाता है, तो इस तरह बन जाता है कैल्शियम कार्बोनेट और यहाँ जल बन जाता है एच टू ओ। अब यहाँ पे देखिए फार्मूला क्या है, संगमरमर यानी कैल्शियम कार्बोनेट किसका फार्मूला आता है, संगमरमर का। तो आपसे पेपर में पूछ सकता है संगमरमर का फार्मूला क्या होता है, तो लिखिएगा C A C O three होता है। देखिए यहाँ से आपको जो फार्मूला याद रखना है, कौन कौन से याद रखना है, सी ए ओ याद रखना है, जिसे हम कैल्शियम ऑक्साइड बोलते हैं या बिना बूझा हुआ चूना बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बिना बूझा वाला चूना, ठीक है, अभी बताएं उससे ऊपर। फिर इसके बाद है कि C A O H twice को याद रखिएगा। देखिए इसे क्या पढ़ते हैं, C A O H twice, जिसे बोलते हैं बूझा हुआ चूना। क्या बोलेंगे, बूझा हुआ चूना। इसके अलावा सी ए सी ओ थ्री को याद कर लीजिएगा, जिसका फार्मूला होता है संगमरमर का फार्मूला क्या है, C A C O three हो जाता है, कैल्शियम कार्बोनेट बोलते हैं।
इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आपका अन्य एग्जाम्पल भी लिया गया है कि कैल्शियम मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड इसे बोलते हैं कि सी ए ओ के क्या बोलते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड या क्लोरीन। जब आपस में क्रिया करा क्रिया करेंगे कार्बोनिल कार्बोनिल क्लोराइड बनता है। क्या बनता है? कार्बोनिल क्लोराइड। ये आपस में ये संयोजन अभिक्रिया के सभी उदाहरण थे। इसमें से आपको तीन चार उदाहरण बता दिए, इसमें से एक दो एक उदाहरण आप याद रखिएगा। अब फ्रेंड्स चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं आपका विस्थापन अभिक्रिया। फ्रेंड्स देखिए यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा तो वीडियो लाइक कीजिएगा, ठीक है। और किसी भी पॉइंट पे आपको डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए विस्थापन अभिक्रिया क्या होता है। अब देखिए फ्रेंड्स विस्थापन अभिक्रिया जो होता है क्या होता है, तो इसके बारे में पढ़ा जाए फिर इसके बारे में समझा जाएगा। देखिए फ्रेंड्स क्या होता है कि वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अधिक क्रियाशील तत्व जो होता है कम क्रियाशील तत्व के परमाणुओं को विस्थापित कर स्वयं उसका स्थान ग्रहण कर लेता है, विस्थापन अभिक्रिया कहलाता है। देखिए अब इस तरह यदि नहीं समझ में आएगा तो ए बी के माध्यम से आपको समझाते हैं। जैसे यहाँ पे मान लीजिए ए बी है, ठीक है, और इसमें सी एक और तत्व ले लिया गया, यह आपस में क्रिया की है। क्रिया करने के बाद जो क्या होता है, सी क्या करता है, बी को यहाँ से हटा देता है, यानी कि अब ए और सी साथ में आ जाते हैं, ए और सी साथ में आ गए, इसका मतलब बी बाहर निकल जाएगा। जब ये बी बाहर निकल जाता है तो इसे क्या कहा जाता है, विस्थापन। यानी कि सी जब आया, यह अधिक क्रियाशील है, अधिक मजबूत है, तो कम क्रियाशील तत्व को यहाँ से हटा देगा। हटाने के बाद उसका स्थान ग्रहण कर लेता है। जब ये इसका स्थान ग्रहण करता है तो उसे ही क्या बोलते हैं, विस्थापन अभिक्रिया। देखिए फ्रेंड्स आप विस्थापन के नाम से ही आपको पता चल जाएगा कि ये किसी तत्व को विस्थापित कर रहा है। यहाँ समझ में आ गया होगा कि सी वाला तत्व ज़्यादा अधिक क्रियाशील है या ज़्यादा अधिक मजबूत है, तो कम कमज़ोर को क्या करेगा, यहाँ से हटा देगा, यहाँ से हटा के इसका स्थान ग्रहण कर लेगा, तो ए और सी साथ में आ जाएंगे तो ए सी बनेगा और प्लस क्या हो जाएगा, बी हट जाएगा तो यहाँ पे बी आ जाएगा। इस प्रकार से कौन सा अभिक्रिया का उदाहरण समझ सकते हैं, विस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण। चलिए इसको उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। देखिए क्या है, यहाँ पे सी ए, सॉरी दोस्तों, यहाँ पे क्या है कि सी यू एस ओ फोर है और यदि यहाँ पे आयरन आ गया, आयरन देखिए फ्रेंड्स क्या होता है कि कॉपर से अधिक क्रियाशील होता है, मतलब कि इस तरह देखें तो देखिए सी यू एफ ई आयरन जो होता है कॉपर से मजबूत माना जाता है, ठीक है। अब ये क्या होगा कि एफ ई जो होगा सी यू को क्या करेगा, यहाँ से हटा देगा, यहाँ पे जैसे आएगा इसके साथ में तो सी यू को क्या करेगा, हटा देगा कि भाई यहाँ से हट जाओ। ये सी यू यदि यहाँ से हट गया तो इसका स्थान कौन ग्रहण करेगा, एफ ई। एफ ई जो होता है एस ओ फोर के साथ आ जाता है, तो यही बन जाता है एफ ई एस ओ फोर बन जाता है। फिर प्लस करके आपका सी यू क्या हो जाता है, कमज़ोर होने की वजह से वहाँ से वो अपना स्थान छोड़ देता है। तो इस प्रकार से क्या हो जाएगा कि विस्थापन अभिक्रिया का एग्जाम्पल हो जाएगा कि सी यू मतलब कॉपर सल्फेट जो होता है आयरन के साथ अभिक्रिया करता है तो आपको आयरन सल्फेट बनता है और कॉपर आपका अलग निकल जाता है। ये एग्जाम्पल आपका हो जाता है विस्थापन अभिक्रिया का। अब देखिए फ्रेंड्स, विस्थापन अभिक्रिया कितने प्रकार के होते हैं इसके बारे में पढ़ा जाए। विस्थापन अभिक्रिया जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है एकल एक विस्थापन अभिक्रिया। देखिए फ्रेंड्स, एक एक देखिए यहाँ पे एक नहीं है, एकल लिख लीजिएगा। एकल मतलब होता है एक, ठीक है। एकल मतलब क्या होता है? एक। अब एकल विस्थापन का मतलब होता है कि जब कोई तत्व एक तत्व को क्या करता है कि वहाँ से विस्थापित करके उसका स्थान ग्रहण करता है तो उसे एकल विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। जैसे देखिए, वह अभिक्रिया जिसमें एक या एक से अधिक सक्रिय जो तत्व होते हैं कम क्रियाशील तत्व को उसके यौगिक के विलयन से विस्थापित कर देता है, एकल विस्थापन अभिक्रिया कहलाता है। देखिए जो उदाहरण आपको एग्जाम्पल ऊपर बताए हैं फ्रेंड्स, वो क्या होता है आपका एकल एग्जाम्पल मतलब एकल विस्थापन अभिक्रिया का ही उदाहरण क्यों है कि देखिए जैसे आयरन है, मतलब आयरन अकेले है, ये क्या करता है सिर्फ एक ही तत्व को यहाँ से क्या कर रहा है कि विस्थापित कर रहा है। जब एक तत्व को ये विस्थापित करेगा तो उसे बोलते हैं एकल विस्थापन अभिक्रिया, जिसे सी यू एस ओ फोर है, यहाँ से एफ ई को क्या, एफ ई जो है सी यू को अलग करके भेज दिया, एफ ई इसके साथ। तो देखिए एक ही तत्व क्या हो रहा है, सिर्फ एक तत्व यहाँ से विस्थापित हो रहा है। जब एक तत्व यहाँ से विस्थापित होता है तो वहाँ पे अभिक्रिया एकल विस्थापन अभिक्रिया कहलाता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आप क्या है कि द्विविस्थापन अभिक्रिया। अब द्विविस्थापन अभिक्रिया को समझते हैं फ्रेंड्स। अभी तक आपने एकल विस्थापन अभिक्रिया सीखा है, अब यहाँ पे सीखते हैं द्विविस्थापन अभिक्रिया। इसको आप इंपॉर्टेंट लगा लीजिए, द्विविस्थापन अभिक्रिया आपके पेपर में बहुत बार पूछा है, जिसे हम उभय अपघटन अभिक्रिया के नाम से भी जाना जाता है। देखिए फ्रेंड्स, द्विविस्थापन अभिक्रिया में क्या होता है इसको समझते हैं, तब इसके बारे में पढ़ते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे ए बी है और यहाँ पे सी डी है। देखिए आप क्या है, ए बी ले लेते हैं और क्या लेते हैं सी डी। अब यहाँ पे द्विविस्थापन है, द्वि मतलब दो। अब देखिए क्या होता है कि जैसे सी क्या होता है ए के साथ आ जाए और डी क्या होता है बी के साथ में आ जाए, इस प्रकार क्या बनेगा ए सी प्लस बी डी बन जाएगा। तो इसका मतलब यह हुआ कि जब दो तत्व आपस में अभिक्रिया करके विस्थापित करते हैं, दो तत्वों को विस्थापित करता है तो उसे क्या कहा जाता है, द्विविस्थापन अभिक्रिया कहलाता है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको बताते हैं, यहाँ पे क्या है कि वह अभिक्रिया जिनमें अभिकारकों के बीच आयनों का आदान प्रदान होता है उन्हें द्विविस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है, उदाहरण को समझते हैं फिर इसके बाद आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे क्या है, N A two S O four, ठीक है, B A C L two. देखिए N A two S O four को सोडियम सल्फेट बोलते हैं, B A C L two को क्या बोलते हैं, बेरियम, बेरियम क्लोराइड बोलते हैं। यहाँ पे क्या है कि बी ए जो होता है किसके साथ आता है, एस ओ फोर के साथ, ठीक है, और सी एल जो होता है किसके साथ आ जाता है, एन ए सी एल के साथ। तो इस प्रकार से दो तत्वों का यहाँ विस्थापन हो रहा है, ठीक है। दो तत्वों का जब फ्रेंड्स विस्थापन होता है तो वहाँ पर कौन सा अभिक्रिया होता है, द्विविस्थापन अभिक्रिया। तो इस प्रकार से जब B A S O four के साथ आता है तो यहाँ पे बनता है बेरिलियम सल्फेट, बेरियम सल्फेट। तो बी ए एस ओ फोर हो गया, बेरियम सल्फेट हो गया।
और एन ए सी एल आ गया तो ये सोडियम क्लोराइड हो गया। तो जब दो तत्वों का आपस में क्या होता है कि जब दो तत्व आपस में विस्थापित करते हैं तो वहाँ द्विविस्थापन अभिक्रिया कहलाता है, जिससे क्या कहते हैं, जिसमें अपना आयन का आदान प्रदान करते हैं, जिससे आपका दो तत्वों का विस्थापन होता है, जिससे द्विविस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। एक एग्जाम्पल यहाँ पे और है, देख लीजिए फ्रेंड्स, जैसे ए जी एन ओ थ्री है, एन ए सी एल है। अब यहाँ पे क्या होता है कि ए जी जो होता है, मतलब सिल्वर जो होता है, किसके साथ होता है, सी एल के साथ में, मतलब सी एल के साथ में आ गया तो सिल्वर क्लोराइड हो गया, और N A N O three आ गया तो सोडियम नाइट्रेट हो गया। तो इस प्रकार से सिल्वर क्लोराइड और सिल्वर नाइट्रेट बन जाता है आपस में। समझ में आ गया होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, ये आयनों का आदान प्रदान कैसे करते हैं आपको समझा देते हैं। देखिए ए जी जो होता है ना, तो ए जी पे प्लस होता है, क्या होता है, ए जी पे एक प्लस होता है और सी एल पे एक माइनस होता है, सोडियम पे एक प्लस होता है और इसी तरह एन एन थ्री पे एक माइनस होता है। तो देखिए ये वाला जो प्लस होता है, ए जी एक प्लस होता है, सी एल के साथ वाले माइनस के साथ में आ जाता है, तो ए जी सी एल हो जाता है। तो इस प्रकार देखिए एन ए एन थ्री है, सोडियम के साथ आ जाता है, एन एन थ्री हो जाता है। तो इस प्रकार से क्या हो रहा है, ये आयन जो होता है धन और ऋणात्मक क्या बोलते हैं आयन, यहाँ पे आयनों के क्या कर रहे हैं, आदान प्रदान कर रहे हैं। इसीलिए आयनों के जब आदान प्रदान होने लगता है तो वहाँ पे द्विविस्थापन अभिक्रिया होता है। समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स। अब चलिए फ्रेंड्स, ये आपके सामने और एग्जाम्पल आप याद रखिएगा, आपको एक या दो ही एग्जाम्पल याद रखना है। अब अगला पॉइंट आपका तीसरा आता है अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया। ये अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया क्या होता है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, जो अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया होता है ना, जो केवल एक ही दिशा में अभिक्रिया होता है तो उसे अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया कहते हैं। जैसे ए और प्लस बी लिए, यह आपस में क्रिया के केवल एक दिशा में किए ना, तो ए भी बना, तो सिर्फ केवल एक दिशा में बनेगा ना, मतलब एक दिशा में क्रिया करता है तो उसे अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया कहते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है, पढ़ते हैं इसको कि वे अभिक्रियाएँ जो केवल एक ही दिशा में संपन्न होती है उसे क्या बोलते हैं, अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया। तो फ्रेंड्स देखिए, अभी तक जितने भी एग्जाम्पल आपको बता चुके हैं वो सभी आपके अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। अब देखिए आपको जो अभी ऊपर बताया वही एग्जाम्पल यहाँ पे लिखा गया है, और ये तीर जो होता है एक ही दिशा को बताता है, ये अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया के एग्जाम्पल हैं। जैसे फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे क्या है आपका कि सोडियम सल्फेट जो होता है बेरे, बेरियम क्लोराइड के साथ जब अभिक्रिया करता है और एक तीर ऐसे बना दिया गया ना, तो एक दिशा में हो गया, इसे बोलेंगे आपका कि बे, क्या बोलेंगे कि अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया बोलते हैं। जैसे ये बनता है बी ए एस ओ फोर बनता है, सोडियम क्लोराइड बनता है, कैसे बनता है अभी आपको ऊपर समझाएं। ये सिल्वर नाइट्रेट है, सोडियम क्लोराइड के साथ क्रिया करता है तो सिल्वर क्लोराइड बनता है और सोडियम नाइट्रेट बन जाता है, ठीक है। सोडियम जो होता है जल के साथ क्रिया करेगा तो सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है और हाइड्रोजन गैस बाहर निकल जाता है। ये सभी इसके क्या हैं, एग्जाम्पल हैं, ठीक है।
आप याद कर लीजिएगा। चलिए अब देखते हैं उत्क्रमणीय अभिक्रिया। देखिए उत्क्रमणीय अभिक्रिया का मतलब होता है कि जो दोनों दिशाओं में अभिक्रिया संपन्न होती है, जो दोनों दिशाओं में, जैसे इधर भी क्रिया करती है, इसका अपोजिट इधर भी, जो दोनों दिशाओं में अभिक्रिया संपन्न होती है उसे उत्क्रमणीय अभिक्रिया कहते हैं। जैसे ए और बी के माध्यम से ही समझते हैं, जैसे ए और बी है, एक दिशा में क्रिया की है तो आपको मिला ए बी, फिर इससे अपोजिट क्रिया करवाए तो आपका ए बी मिल गया, तो कौन सा अभिक्रिया हो जाएगा, ठीक है, इस तरफ रहेगा, तो ये हो जाएगा आपका उत्क्रमणीय अभिक्रिया जो दोनों दिशाओं में संपन्न होते हैं। मतलब ये अभिक्रिया जो दोनों दिशाओं में संपन्न होते हैं उसे उत्क्रमणीय अभिक्रिया कहते हैं। समझ में आ गया होगा। ये इसके कुछ एग्जाम्पल है, आप याद रखिएगा। जैसे यहाँ थ्री एफ ई है, एच टू ओ, मतलब आयरन जो होता है जल के साथ क्रिया करता है तो आयरन ऑक्साइड बनता है, ठीक है। इसके अलावा क्या बन जाता है आपका, जल बन जाता है। और देखिए यहाँ कैल्शियम ऑक्साइड जो होता है, कैल्शियम, कैल्शियम कार्बोनेट जो होता है, जब इसको गर्म करते हैं तो कैल्शियम ऑक्साइड बनता है और कार्बन डाइऑक्साइड, और पुनः कार्बन, कैल्शियम ऑक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड से क्रिया कराते हैं तो पुनः आपका कैल्शियम कार्बोनेट बन जाता है। ये दोनों दिशाओं में संपन्न होते हैं तो उसे क्या बोलते हैं, द्विविस्त, सॉरी दोस्तों, उत्क्रमणीय अभिक्रिया कहते हैं। समझ में आ गया होगा। इसके कुछ एग्जाम्पल है, आप पढ़ लीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स अगला आपका आता है अपघटन अभिक्रिया। अब ये अपघटन अभिक्रिया होता क्या है फ्रेंड्स, कि देखिए वह अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया, जहाँ पर अनुत्क्रमणीय शब्द लेगा तो इसका मतलब होता है एक तीर, मतलब केवल एक ही दिशा में संपन्न होगा, उसे अभी बताएं अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया कहते हैं। देखिए क्या है कि वह अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया जिसमें किसी पदार्थ के अणु दो या दो से अधिक सरल अणुओं में विभाजित हो जाते हैं, अपघटन अभिक्रिया कहलाते हैं। जैसे फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे क्या है, आपको ए बी के माध्यम से समझाते हैं, आपको ये आसान भाषा में समझ में आ गया। जैसे ए और बी एक पदार्थ है, इसको क्या किया आप, उष्मा दिए या इसको गर्म किए, ठीक है, ये क्या किया आपका ए और बी में अलग अलग टूट गया। जब ये आपस में अलग अलग टूट जाएगा ना तो इसे क्या बोलेंगे, अपघटन अभिक्रिया बोलेंगे। जैसे कोई पदार्थ ए बी है, इसको उष्मा देने के बाद ये अलग अलग दो पदार्थों में टूट जाएंगे तो उसे ही अपघटन अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। इसके एग्जाम्पल को देखते हैं। यहाँ पे एग्जाम्पल क्या है कि यहाँ पे पोटेशियम क्लोरेट लिया गया है, टू के सी एल ओ थ्री लिया गया है, इसे उष्मा देने के बाद पोटेशियम क्लोराइड बनता है और ऑक्सीजन बाहर, मतलब दो अलग अलग पदार्थों में टूट गया, तो कौन सी अभिक्रिया हो जाएगी आपकी, ठीक है, अपघटन अभिक्रिया हो जाएगी। समझ में आ गया होगा। इसके अलावा उष्मीय अपघटन अभिक्रिया देखते हैं, ठीक है। देखिए उष्मीय अपघटन अभिक्रिया क्या होती है, इसमें भी क्या होता है कि वे अभिक्रिया जो ऊष्मा के द्वारा दो या दो से अधिक सरल अणुओं में विभाजित हो जाता है ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया कहलाती है। देखिए ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया का मतलब होता है कि वह अपघटन अभिक्रिया जिसे ऊष्मा देने के बाद संपन्न होता है उसे ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया कहते हैं। जैसे आपको एग्जाम्पल अभी समझाएं, कौन सा एग्जाम्पल कि टू के सी एल ओ थ्री जो है इसको जब आप ऊष्मा देते हैं तो दो अलग अलग पदार्थ में क्या होता है, टूट जाता है। तो कौन सा अभिक्रिया होती है, ऊष्मीय, यानी ऊष्मा की उपस्थिति में जो अपघटन अभिक्रिया होती है उसे ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया कहते हैं। यह C A C L O three है, सी ए सी ओ थ्री है, इसे भी ऊष्मा देने के बाद दो अलग अलग पदार्थ में टूट जाता है। जब दो अलग अलग पदार्थ में टूटेगा तो ये ऊष्मीय अभिक्रिया कहलाएगी, ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया कहलाती है। ठीक है, अब देखिए वैद्युत अपघटन अभिक्रिया क्या होती है कि वह अपघटन अभिक्रिया जिसे विद्युत देने पर, विद्युत प्रवाहित करने पर दो अलग अलग पदार्थों में टूट जाता है, तो कौन सा अभिक्रिया कहलाएगी, वैद्युत अपघटन अभिक्रिया। यदि ऊष्मा की उपस्थिति में हो रहा है तो ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया, वैद्युत की उपस्थिति में हो रहा है तो वैद्युत अपघटन अभिक्रिया कहलाती है। मतलब देखिए जब विद्युत के द्वारा दो या दो से अधिक सरल अणुओं में विभाजित होता है तो वैद्युत अपघटन अभिक्रिया कहलाता है। देखिए जैसे जल है, जल में यदि विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो यह हाइड्रोजन में और ऑक्सीजन में टूट जाता है, तो उसे कौन सा अभिक्रिया कहेंगे, वैद्युत अपघटन अभिक्रिया कहते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स आपका प्रकाश अपघटन क्या होता है। प्रकाश अपघटन अभिक्रिया में क्या होता है कि वह अपघटन अभिक्रिया जो प्रकाश की उपस्थिति में होता है प्रकाश अपघटन अभिक्रिया कहते हैं। जैसे यहाँ पे two, two A G C L है, क्या है, two A G C L मतलब सिल्वर क्लोराइड है। इसे प्रकाश, सूर्य के प्रकाश मिला, सूर्य का प्रकाश मिलने के बाद आपका सिल्वर में और क्लोराइड में दो दो भागों में टूट गया, तो ये कौन सा अभिक्रिया होगी, प्रकाश अपघटन अभिक्रिया। यानी प्रकाश की उपस्थिति में जो अपघटन अभिक्रिया होती है प्रकाश अपघटन अभिक्रिया कहते हैं। बस इतना आपको याद रखना है। अब देखिए फ्रेंड्स आपका आता है अगला पॉइंट और ये इंपॉर्टेंट है, इसको इंपॉर्टेंट भी कर लीजिए, ठीक है। आपको लास्ट में बताएंगे कौन कौन सा पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है, लास्ट में आपको जरूर बताएंगे, बस आप लास्ट तक बने रहिए। वियोजन अभिक्रिया क्या होती है कि देखिए वह उत्क्रमणीय, पहले नंबर तो आपको याद रखना है कि वियोजन अभिक्रिया कैसी अभिक्रिया है, अनुत्क्रमणीय है या उत्क्रमणीय है। तो ये अनुत्क्रमणीय है जो दोनों दिशाओं में संपन्न होता है, जो दोनों दिशाओं में संपन्न होता है उसे वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। अब देखिए चलिए इसको पढ़ते हैं कि वह अनु वह उत्क्रमणीय अभिक्रिया जिसमें किसी पदार्थ के अणु दो या दो से अधिक सरल अणुओं में विभाजित हो जाते हैं वियोजन अभिक्रिया कहलाते हैं। देखिए नाम से ही आपको पता चला वियोजन मतलब होता है अलग अलग होना, ठीक है। कोई भी पदार्थ लिए उसको अभिक्रिया कराने के बाद दो अलग अलग पदार्थ में टूट जाएंगे, वियोजन अभिक्रिया कहलाएंगे। अब देखिए फ्रेंड जैसे आपको ए बी पदार्थ लेकर बताएं, ये होता है आपका ए बी, ये क्या करता है कि अलग अलग जैसे ए और बी में टूट गया तो दो अलग अलग भागों में टूटेगा तो कौन सा अभिक्रिया हो जाएगी, वियोजन। वियोजन देखिए इसमें क्या है कि ये उत्क्रमण है, जैसे ए बी से आप ए और बी अलग अलग प्राप्त कर रहे हैं, फिर ए और बी को अभिक्रिया कराएंगे तो ए बी मिल जाएगा, दोबारा वो पदार्थ मिल जाता है, वियोजन अभिक्रिया कहलाता है। इसके पहले जो आपको बताया फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए अपघटन अभिक्रिया ना, यहाँ पे अपघटन बताया, पहले आपको दिखा देते हैं कि कन्फ्यूजन पड़े रहेंगे उसमें और इसमें अंतर क्या है। देखिए अपघटन जो होता है उत्क्रमण अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया होता है जो केवल एक दिशा में होता है। वियोजन जो होता है, वियोजन ये दोनों दिशाओं में संपन्न होता है, यही बस अंतर है। इसमें भी दोनों पदार्थ आपका अलग अलग होता है, इसमें भी दोनों पदार्थ अलग अलग होता है, बस अंतर क्या है कि ये अनुत्क्रमणीय है, वियोजन अभिक्रिया जो है उत्क्रमणीय है, ठीक है, यही बस अंतर है दोनों में। अब देखिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और आपको देखते हैं कि आपका एग्जाम्पल देख लेते हैं एक। देखिए यहाँ पे एक दो एग्जाम्पल है वियोजन अभिक्रिया के। देखिए क्या है, जैसे N H four C L है, जैसे हम अमोनिया का फार्मूला, जैसे अमोनिया क्लोराइड होता है, ठीक है, ये इसे नौसादर भी बोलते हैं। देखिए N H four C L है, ये आ, आपस में क्या होता है कि क्या किसमें चेंज होता है, एन एच थ्री में और एच सी एल में चेंज हो जाता है, दो बराबर भाग में टूट जाता है और इन दोनों पदार्थों को फिर क्रिया कराएंगे तो आप N H four C L प्राप्त कर सकते हैं, इसलिए ये वियोजन अभिक्रिया के अंतर्गत आ जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पे टू एच आई है तो आपको एच टू ओ टू मतलब सॉरी दोस्तों एच टू में और आई टू में टूट जाता है, तो ये भी आपका वियोजन अभिक्रिया के उदाहरण है। अब यहाँ बढ़ते हैं आगे, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्या होता है। तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया जो होता है फ्रेंड्स कि ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिनमें ऊष्मा निर्मुक्त होती है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। ऊष्माक्षेपी का मतलब वह अभिक्रिया जिसमें ऊष्मा क्या करता है, बाहर निकलता है, तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाती है। समझ में आ गया। ऊष्माक्षेपी से याद रखिए कि ऊष्मा का बाहर निकलना, कि ऐसी अभिक्रिया जिसमें ऊष्मा क्या होता है आपका बाहर निकलता है, तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाती है। इसके कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल क्या है, जैसे हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन के साथ अब आपस में क्रिया किए, आपस में ये दोनों क्रिया करने के बाद क्या बना देते हैं, जल बना देते हैं। आपको पता होगा कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जब आपस में क्रिया करते हैं तो जल बनता है, तो टू एच टू ओ बन गया। अब ये जल बन बनता तो है, लेकिन इसमें से क्या होता है कि उष्मा बाहर भी निकलता है, तो वो उष्मा जल बनता है तो उष्मा कितना निकलता है कि एक सौ छत्तीस दशमलव आठ किलो कैलोरी की उष्मा क्या होता है, निर्मुक्त होता है। जब उसमें से उष्मा आपका बाहर निकलता है तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाती है। एक चीज़ यहाँ पर फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा कि यदि इस साइड आपका उस उष्मा लिखा है, ठीक है, आपका इस साइड किलो कैलोरी की मात्रा लिखा है, तो इसका मतलब यहाँ से उष्मा निकल रहा है, ठीक है। आपको आगे बताएंगे कि जब इधर लिखा रहेगा उष्मा तो उसका मतलब क्या होता है। बस ये याद रखिए जब इधर लिखा है तो उसका मतलब होता है कि उसमें उष्मा क्या हो रहा है, बाहर निकल रहा है। इसके बाद सी ओ सी यहाँ पे याद रखिएगा, जैसे कार्बन ऑक्सीजन के साथ क्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है, जिसमें चौरानवे किलो कैलोरी की उष्मा बाहर निकलती है।
अब चलिए ऊष्माशोषी अभिक्रिया पढ़ते हैं। देखिए इसके नाम से ही स्पष्ट होता है कि ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें वो ऊष्मा को क्या करता है, ग्रहण करता है। ऊष्मा को क्या करता है, ग्रहण करता है, तो उसे क्या कहते हैं, ऊष्माशोषी अभिक्रिया कहते हैं। मतलब ऊष्मा को अवशोषित करना ही क्या कहलाता है, ऊष्माशोषी अभिक्रिया। देखिए फ्रेंड्स इसके नाम से ऊष्मा प्लस अवशोषी, इसको अलग अलग लिखेंगे ना फ्रेंड्स, तो ऊष्मा प्लस अवशोषी, अवशोषी अलग अलग संधि विच्छेद करेंगे तो इस प्रकार। तो ऊष्मा का अवशोषण करना ही क्या कहलाता है, ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया। मतलब वे रासायनिक अभिक्रिया जिसे संपन्न होता है तो उसमें ऊष्मा को क्या करता है, अवशोषण करता है, तो ऊष्मा शोषी अभिक्रिया कहलाता है। अब इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर जैसे नाइट्रोजन है ऑक्सीजन के साथ आपस में क्रिया करेगा तो इसको संपन्न होने के लिए आपको 42 किलो कैलोरी की ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है। जब 42 किलो कैलोरी की ऊष्मा की आवश्यकता पड़ती है तब जाके आपका टू एन ओ बनता है, ठीक है। तो इसमें ऊष्मा की आवश्यकता पड़ रही है, अर्थात ये ऊष्मा को क्या कर रहा है, ग्रहण कर रहा है, तो इसे क्या बोलेंगे, ऊष्मा शोषी अभिक्रिया कहते हैं। ये इसका एग्जाम्पल याद रखिएगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं उपचयन, जिसे इंग्लिश में कहते हैं ऑक्सीडेशन अभिक्रिया। और देखिए इसे अन्य नामों से जानता है, जाना जाता है ऑक्सीकरण। क्या जाना जाता है, ऑक्सीकरण। इसको पढ़ते हैं। जिस अभिक्रिया में किसी पदार्थ में ऑक्सीजन की वृद्धि या हाइड्रोजन की कमी होती है उसे अप उपचयन अभिक्रिया कहते हैं। देखिए उपचयन अभिक्रिया बस याद रखिएगा कि जिसमें आपके ऑक्सीजन ओ टू की वृद्धि होती है, मतलब ऑक्सीजन की वृद्धि होती है, उसे ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहते हैं। इसमें देखिए आपको क्या याद रखना है फ्रेंड्स, एक बार और बता देते हैं कि उपचयन अभिक्रिया में जिसमें ऑक्सीजन की वृद्धि होती है उसे हम कहते हैं उपचयन अभिक्रिया, जिसे अन्य नामों से जानते हैं ऑक्सीकरण। और ये आपके पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि ऑक्सीकरण अभिक्रिया क्या होती है या उपचयन अभिक्रिया क्या होता है या ऑक्सीडेशन क्या होता है। तो फ्रेंड्स ऑक्सीकरण अभिक्रिया का मतलब ऑक्सीजन की वृद्धि होना, जिसमें वह अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीजन की वृद्धि होती है तो उसे क्या कहते हैं, ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहते हैं। आपको समझ में आ गया होगा। एक सा इसका एग्जाम्पल देखते हैं, एक दो उदाहरण यहाँ पे देखिए क्या है कि यहाँ पे कार्बन है, अरे सॉरी दोस्तों यहाँ पे कॉपर है, कॉपर को ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया किया जाता है तो आपका सी यू ओ बनता है, यानी कॉपर ऑक्साइड। ये दोनों पदार्थ आपस में मिलकर क्या बना दिए, कॉपर ऑक्साइड। और यहाँ पे देखिए आपके ऑक्सीजन की वृद्धि होगी इसके साथ, जब ऑक्सीजन की वृद्धि होगी तो कौन सा अभिक्रिया हो जाएगी आपकी, तो यहाँ पे होता है उपचयन अभिक्रिया या ऑक्सीकरण अभिक्रिया। इसके बाद एच टू एस ओ है, बी are to के साथ क्रिया करेगा तो सल्फर को अलग करके टू एच बी आर हो जाएगा। यहाँ देखिए सल्फर के साथ में क्या है, इसके साथ हाइड्रोजन था, पहले हाइड्रोजन क्या था, सल्फर के साथ हाइड्रोजन था, लेकिन जब ये अभिक्रिया किया तो सल्फर से हाइड्रोजन को क्या हो गया, अलग हो गया। तो हाइड्रोजन की सल्फर के साथ क्या होगा, कमी होगा। जब सल्फर के साथ हाइड्रोजन की कमी होता है और ऑक्सीजन के किसी तत्व के साथ वृद्धि होता है तो उसे ही क्या कहते हैं, उपचयन या ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहते हैं। यहाँ पे देखिए एच टू एस में हाइड्रोजन की कमी होकर यस बन जा गया, तो एच टू एस का उपचयन यस में हो गया, ठीक है, ये है। अब देखिए यहाँ पे अपचयन क्या है। अपचयन फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि अपचयन में जो ऑक्सीजन में कमी होना चाहिए और हाइड्रोजन में क्या होना चाहिए, वृद्धि। यदि फ्रेंड देखिए उप अपचयन जो रिडक्शन अभिक्रिया होती है, यदि ऑक्सीजन में वृद्धि होता है और हाइड्रोजन की कमी होता है तो ऐसी अभिक्रिया क्या बोलते हैं, अपचयन अभिक्रिया कहते हैं। अब चलिए इसको पढ़ते हैं और बताते हैं। देखिए क्या है, लिखा है कि जिस अभिक्रिया में किसी पदार्थ में ऑक्सीजन की कमी हाइड्रोजन की वृद्धि हो तो यह अभिक्रिया कैसी अभिक्रिया कहलाती है, अपचयन अभिक्रिया कहलाती है। इसके उदाहरण को देख लेते हैं। उदाहरण क्या है कि two C U copper oxide hydrogen के साथ क्रिया करेगा तो कॉपर बनता है, एच टू ओ जल बन जाता है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, कॉपर के साथ आपका ऑक्सीजन है तो यहाँ पे ऑक्सीजन की क्या हो गई, कमी हो गई, ऑक्सीजन की क्या हुई, कमी। अब देखिए दूसरा एग्जाम्पल क्या है, H two S B R two है, एस बना और टू एच बी आर बना, यहाँ से हाइड्रो बी आर के साथ में हाइड्रोजन की क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है। जब यहाँ हाइड्रोजन की वृद्धि होगा तो आपकी कौन सा अभिक्रिया हो जाएगी, अपचयन अभिक्रिया। तो अपचयन अभिक्रिया में याद रखना है कि ऑक्सीजन की कमी होना और हाइड्रोजन की वृद्धि होना ही क्या कहलाती है, आपकी अपचयन अभिक्रिया कहलाती है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अपचयन, उपचयन या रेडॉक्स दोनों साथ में क्या होता है, ये देखिए सबसे ज़्यादा पूछता है रेडॉक्स अभिक्रिया क्या होता है, आपके पेपर में पूछ लेता है। इसे, इसे ही आप अलग अलग पढ़ेंगे तो अपचयन उपचयन अभिक्रिया कहते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स इसे पढ़ते हैं, क्या है कि जिस अभिक्रिया में एक पदार्थ उपचयित दूसरा पदार्थ अपचयित होता है वह अभिक्रिया कौन अप न, उपचयन अपचयन अभिक्रिया, ये रेडॉक्स अभिक्रिया कहलाती है। देखिए रेडॉक्स अभिक्रिया का मतलब होता है जिसमें अपचयन एवं उपचयन दोनों अभिक्रिया साथ में होती है, उसे ही क्या कहते हैं, रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। अब इसका एग्जाम्पल देखते हैं, चलिए यहाँ पे जब एग्जाम्पल देखा जाएगा फ्रेंड्स, जब से जिंक ऑक्साइड है कार्बन साथ क्रिया करेगा तो जिंक बनेगा और सी यू बनेगा। अब देखिए जिंक के साथ में ऑक्सीजन की कमी हो रही है तो ऑक्सीजन की जिसके साथ में कमी होती है वो कैसे अभिक्रिया होती है, अपचयन की तरह कार्य करता है। यहाँ कार्बन के साथ ऑक्सीजन की वृद्धि हो रही है तो यहाँ पे क्या होता है, ऑक्सीजन की जब वृद्धि होती है जिसके साथ में तो उसका होता है उपचयन। तो यहाँ जिंक ऑक्साइड में ऑक्सीजन की कमी हुआ, ये हो गया आपका अपचयन। अब इसके बाद कार्बन के साथ में ऑक्सीजन की वृद्धि हुई, ये हो गया आपका उपचयन। तो इसे टोटल क्या बोलेंगे, रेडॉक्स अभिक्रिया। मतलब ऐसी अभिक्रिया जिसमें अपचयन और उपचयन के दोनों अभिक्रियाएं संपन्न होती हैं तो उस अभिक्रिया को बोलेंगे रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। यह आपके इम्पोर्टेंट भी आपके एग्जाम के लिए है, इसको याद रखिएगा।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको बताते हैं कुछ उपचयन यानी ऑक्सीकरण अभिक्रिया का प्रभाव क्या है। देखिए इसका जो प्रभाव है यानी कि ऑक्सीकरण का जो प्रयोग होता है श्वसन में, दहन में, संक्षारण में, विकृति गंधिता में। अब यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए 2023 के पेपर में जो बोर्ड का एग्ज़ाम हुआ है उसमें संक्षारण आपके पेपर में आ चुका है और इसको आप अच्छे से पढ़िएगा। यहाँ पे आपको संक्षारण विकृति गंधिता पढ़ाने वाले हैं। अब चलिए बढ़ते हैं आगे, संक्षारण क्या होता है। देखिए संक्षारण का मतलब सीधे होता है जंग का लगना, ठीक है। संक्षारण का मतलब क्या होता है? जंग का लगना। तो लोहे पे जंग लगता है तो उससे लोहा क्या हो जाता है? नष्ट हो जाता है, उसे ही क्या कहते हैं? नॉर्मल भाषा में संक्षारण कहा जाता है, इंग्लिश में क्रोजन कहते हैं। और लोहे पे जंग लगना ही, लोहे पे जंग लगने की प्रक्रिया को ही क्या कहते हैं? संक्षारण। अब इसके पूरे परिभाषा को देखते हैं कि होता क्या है कि वह प्रक्रिया जिसमें धातु, अम्ल, नमी तथा वायु से धीरे धीरे अभिक्रिया द्वारा नष्ट हो जाता है तो क्या कहलाता है? संक्षारण। मतलब जो धातु है, जैसे लोहा क्या है आपका? धातु है। लोहा जो होता है अम्ल के संपर्क में, नमी के संपर्क में या वायु के संपर्क में रहता है तो धीरे धीरे क्या होता है कि इस पे जंग लगने लगता है और वो लोहा क्या हो जाता है, कुछ समय के बाद नष्ट हो जाता है, तो उसे क्या कहेंगे? संक्षारण कहते हैं, ठीक है। यह एक कैसी अभिक्रिया है? विनाशकारी प्रक्रम है। क्या है संक्षारण? क्या है? एक विनाशकारी प्रक्रम है। संक्षारण के बारे में इतना आपको लिखना था। अब देखिए फ्रेंड्स, संक्षारण के लिए परिस्थितियाँ। अब परिस्थितियाँ का मतलब होता है जैसे लोहा पे जंग लग रहा है, ठीक है। अब लोहा पे जो जंग लगेगा, किसकी किसकी उपस्थिति में लोहा पे जंग लगता है? ये देखिए, आपके लोहे पे जंग लगने के लिए आपके यदि नमी है, नमी रहेगा, वायु रहेगा, तब आपके लोहा पे क्या होता है? जंग लगता है। इसके अलावा अम्ल की मात्रा भी पड़ता है तो लोहा पे जंग लगने लगता है और धीरे धीरे वो नष्ट हो जाता है, ठीक है। ये संक्षारण के लिए कुछ परिस्थितियाँ थी, इसको भी आप नोट कर लीजिएगा। अब फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। ये रासायनिक समीकरण आप जंग का जरूर याद रखिएगा कि जंग का रासायनिक अभिक्रिया क्या है या सूत्र क्या है। देखिए क्या होता है, जैसे आयरन लिए मतलब लोहा लिए, ऑक्सीजन और जल के संपर्क में जब यह आता है तो उस पर जंग लगता है और जंग का फार्मूला जब ये आपस में संपर्क में आने के बाद आपका बनाता है two F E two O three X S two होता है, इस तरह बनता है जंग। ये जंग का क्या हो गया फार्मूला, डायरेक्ट याद रखिएगा, बहुविकल्पीय में बन जाता है। जंग का फार्मूला है या लोहे पे लगने वाले जंग का फार्मूला है, तो क्या है फ्रेंड्स? जंग। इसको पढ़ा कैसे जाता है? हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड। क्या आप पढ़ेंगे इसको? हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड, जिसे लाल भूरी परत कहते हैं। क्या कहते हैं? लाल भूरी परत। ये जो जंग का परत जमता है उसको क्या कहते हैं? लाल भूरी परत कहते हैं। समझ में आ गया होगा।
अब संक्षारण से हानियाँ क्या है फ्रेंड्स? अब बताइए कि जब लोहे पे जंग लगेगा तो उस जंग से क्या होगा, लोहा नष्ट हो जाएगा। तो इसका मतलब लोहे का नष्ट होना, ये संक्षारण की एक हानि है। फिर आपकी कीमतों में वृद्धि हो जाती है, ठीक है, ये सब इसकी क्या हानि है। देखिए आपके क्या हानि पड़ते हैं, जैसे संक्षारण के कारण जो ढांचे होते हैं, पुल हुए, लोहे के रोलिंग हो गए, जहाज, लोहे से बनी वस्तु आदि बहुत क्षति होती है। यानी कि ये जब क्षति होती है तो आपके धन में क्या हो जाता है, व्यय होने लगता है। इसको दोबारा बनाएंगे तो आपके धन में क्या होता है, व्यय होता है। इस संक्षारण की कुछ हानियाँ है कि धन में व्यय होता है, जैसे लोहे का पुल बना है, यदि जंग लग गया तो वो नष्ट हो जाएगा, ठीक है। लोहे का रोलिंग बनाए हैं तो वो भी नष्ट हो सकता है। जहाज़ यदि लोहे का कुछ, लोहे का ढांचा बना है, लोहे का कोई ढांचा बनाया गया है तो वो भी आपका क्या होता है, जंग लगता है तो नष्ट हो जाता है, जिसे दोबारा बनाने के लिए आपको धन की आवश्यकता पड़ती है। तो क्या हो जाता है, संक्षारण की कुछ हानियाँ हैं। अब देखिए इसके उपाय क्या है। देखिए भाई हानियाँ पढ़े हैं, अब हानियाँ पढ़ने के बाद इसके कुछ उपाय भी है कि कैसे जंग को रोका जा सकता है। तो आपको पता होगा कि जो जंग होता है, खिड़की हो गया, लोहे की खिड़की हो गए, लोहे के दरवाज़ा हो गया, तो आप देखते होंगे उस पर पेंट किया जाता है। पेंट इसलिए किया जाता है कि उस पर जंग न लगे। इसके अलावा आप ग्रीस का प्रयोग करते हैं कि जंग न लगे। इन सब का प्रयोग करके, पेंट करके, ठीक है, और ग्रीस करके, इन सब का प्रयोग करके आप जंग, जो लोहा पे जंग लग रहा है उसको बचा सकते हैं। अब देखिए इसको पढ़ के देखते हैं कि धातु की सतह पर पेंट, ग्रीस का लेप करके आप बचा सकते हैं। लोहे की वस्तुओं को पिघलने जिंक में डुबोकर रखा जाता है। देखिए जिंक में डुबोकर यदि लोहा पर रखते हैं तो जिंक की परत चढ़ जाती है, जिसे यशद लोपन या गैल्वनीकरण कहते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से एक प्रश्न याद रखिएगा कि गैल्वनीकरण करते समय किस धातु का प्रयोग करते हैं, तो होता है जिंक। क्या होता है याद रखिएगा, यही पूछता है वैकल्पिक में कि गैल्वनीकरण या यशद लेपन करते समय किस धातु का प्रयोग करते हैं, तो वो होता है आपका जिंक, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स अगला पॉइंट होता है कि संक्षारण से बचाने के लिए उपाय क्या है, विद्युत का लेपन करते हैं। विद्युत लेपन क्या होता है कि एक धातु पर दूसरी धातु की यदि हम परत चढ़ा देते हैं तो उसे विद्युत लेपन कहते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स इसके अलावा क्या है, आयनीकरण क्या होता है। यहाँ पर आयनीकरण का मतलब होता है कि विद्युत अपघट्ट क्रिया द्वारा धातु पर उसके ऑक्साइड की परत का निर्माण हो जाता है तो उसे आयनीकरण कहते हैं, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स आगे इस सब पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। आप इसका, इस चैप्टर का लास्ट पॉइंट को देखते हैं, इसे विकृत गंधिता कहते हैं, जैसे रेंसिडिटी कहते हैं। क्या कहते हैं इंग्लिश में, रेंसिडिटी, या इसे विकृत गंधिता कहते हैं। देखिए विकृति गंधिता का मतलब होता है जो खाद्य पदार्थ होते हैं ना, उसे सड़ने गलने से बचाने के लिए जो उपयोग किया जाता है, जिस विधि का प्रयोग किया जाता है, वे विकृति गंधिता के अंतर्गत आ जाते हैं। इसको समझा जाए। देखिए सामान्यतः प्रत्येक खाद्य पदार्थ का एक विशिष्ट स्वाद तथा गंध होता है। इस विशिष्ट स्वाद या गंध अथवा दोनों के खराब होने की विकृति गंधिता कहते हैं, ठीक है। देखिए विकृति गंधिता का मतलब होता है कोई भी खाद्य पदार्थ है, खाने वाला पदार्थ है, उसकी जो गंध स्वाद है, ठीक है, यदि वो उसके स्वाद यदि नष्ट हो जाते हैं, ठीक है, दुर्गंध उसमें से आने लगते हैं। तो इस प्रक्रिया को क्या बोलेंगे, विकृति गंधिता कहते हैं, ठीक है। अब समझ में आ गया, सामान्य पदार्थ जो प्रत्येक खाद्य पदार्थ का एक विशिष्ट स्वाद या गंध होता है, जो उसे खाते हैं तो आपको स्वाद अच्छा लगता है तभी तो खाते हैं, तो वही चीज़ है, विशिष्ट स्वाद या गंध होता है। इसके विशेष स्वाद या गंध अथवा दोनों खराब होने की प्रक्रिया जो होती है वही विकृति गंधिता कहलाती है। जैसे यहाँ एग्जाम्पल या उदाहरण के तौर पर समझते हैं, तले हुए आलू के चिप्स या पापड़ जो होते हैं इसके कुछ स्वाद होते हैं, लेकिन वो जब ख़राब हो जाएंगे तो क्या होता है, विकृति गंधिता कहलाता है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है, एक विकृति गंधिता रोकने के लिए आवश्यक उपाय, जैसे जंग से बचने के आवश्यक उपाय है, उसी तरह विकृति गंधिता ना हो, मतलब कोई पदार्थ खराब ना हो, उससे बचने के लिए क्या आवश्यक उपाय आपको करना चाहिए। देखिए, विद्युत रोधी बर्तनों में खाद्य पदार्थ को रखना, जैसे फ्रिज व्रिज हो गया, आप खाद्य पदार्थ को उसमें रख देंगे तो वो स्वाद को एक लेवल पर बनाए रखता है, तो विकृति गंधता से बचाया जा सकता है। तो वही विद्युत रोधी जो बर्तन होते हैं उसे खाद्य पदार्थ में रखना, जैसे पदार्थ खाद्य पदार्थ जो होते हैं उसे गर्म करके रखेंगे तभी भी वो क्या हो जाएगा, आपका नष्ट होने से बच सकता है। इसके अलावा पके हुए भोजन को कम ताप पर वह ढक कर रखना, जैसे कम ताप पर ढक के रखना का मतलब जैसे खाद्य पदार्थ होता है, जैसे आपके घर में जो खाना बनता है वो यदि खराब वो ख़राब ना हो, इसके लिए आप कभी-कभी क्या करते हैं, फ्रिज में रखते हैं कि नॉर्मल टेम्परेचर पर बना रहे जिससे वो ख़राब ना हो। इसके अलावा आलू के चिप्स जैसे भोज्य पदार्थ को किसी कम क्रियाशील गैस जैसे नाइट्रोजन के साथ पैकेटों में भरना, ठीक है, सीधे सूर्य को रोशनी से भोज्य पदार्थों को पके भोजन में बचाना, ठीक है, ये सब क्या होता है, मतलब खाद्य पदार्थों को उससे नष्ट होने से बचाया जा सके, वही विकृति गंधिता के सभी उदाहरण थे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके रसायन विज्ञान, यहाँ पे समझ लीजिए रसायन विज्ञान जो है क्लास 10 का पूरा चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट आपको पढ़ाए, जितने भी टॉपिक पढ़ाए हैं, कौन सा टॉपिक आपके बोर्ड के लिए एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट, वो अभी टॉपिक आपको बता दिए हैं। और फ्रेंड्स देखिए, रसायन विज्ञान के कुछ ऐसे टॉपिक हैं जैसे रासायनिक समीकरण आप याद कर लीजिए, आपको बोले थे कि वीडियो के लास्ट में बताएंगे। तो रासायनिक समीकरण, ठीक है, रासायनिक समीकरण क्या है सबसे इम्पोर्टेंट। फिर इसके अलावा आपको बताएं कि रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया में जैसे वियोजन अभिक्रिया पढ़ लीजिएगा सबसे ज़्यादा वियोजन, फिर इसके अलावा द्विविस्थापन, द्विविस्थापन, फिर इसके अलावा आप पढ़ लीजिएगा फ्रेंड, देखिए वियोजन पढ़ लीजिएगा, द्विविस्थापन, इसके अलावा संयोजन मतलब योगात्मक संयोजन, ठीक है। फिर इसके अलावा आप पढ़ लीजिएगा प्रतिस्थापन, क्या पढ़ना है आपको, प्रतिस्थापन, प्रतिस्थापन, द्विविस्थापन, प्रतिस्थापन।
ऊष्माक्षेपी, ये दो तीन चार गो अभिक्रिया आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए सबसे इम्पोर्टेंट, इन अभिक्रियाओं को पढ़ लीजिएगा। फिर इसके अलावा फ्रेंड्स जो संतुलित रासायनिक समीकरण आपको एक दो बताए हैं, संतुलित रासायनिक समीकरण से क्या होता है, आपको जो समीकरण देता है उसको संतुलित करना होता है। आपको बता चुके हैं संतुलित रासायनिक समीकरण में बाएं पक्ष में परमाणु की संख्या और दाएं पक्ष में परमाणु की संख्या आपको बराबर करना रहता है, बस यही पूछता है आपको, ठीक है। इसकी परिभाषा परिभाषा नहीं पूछता है संतुलित रासायनिक समीकरण होता क्या है, ठीक है। इसके अलावा आप संक्षारण हुआ, विकृति गंधिता हुआ, ये दो पॉइंट आप जरूर से अच्छे से पढ़ लीजिएगा। संक्षारण तो आपके पेपर में आ चुका है, हो सकता है कि इस साल के पेपर में विकृति गंधिता दे दे। तो फ्रेंड्स देखिए आपके जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट रासायनिक अभिक्रिया से संबंधित है सभी पॉइंट आपको बताए हैं। फ्रेंड्स यदि आपको इसी प्रकार के प्रत्येक चैप्टर का नोट्स और हैंड राइटिंग में आपको पढ़ना है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और किस सब्जेक्ट पे आपको पढ़ना है वो भी आप लिख सकते हैं और कौन सा चैप्टर आपको चाहिए, ठीक है। फ्रेंड्स यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।